हाई आपके लिए मैं लेकर आई हूँ एक बहुती हैलफुल वीडियो इस वीडियो को एंटर देखिएगा वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक, कॉमेंट, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें खुबसूरत चैरा किसे पसंद नहीं होता तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी होम रेमडी इसे यूज करके आप आ सकते हैं गोरा निखार साथ शाथ शाथ इस रेमडी में जो मैं यूज करने वाली हूँ यह है मेरे पास कच्छा आलू कच्छे आलू को इस्तिमाल करके आप आ सकते हैं एक बहुत ही क्लियर ग्लोइंग इसकिन यह आलू न केबल आपके स्किन को बहतर तरीके से मौश्टराइज करता है बलकि कई तरह के से इसकिन प्रॉब्लम्स को भी धूर करता है इसे आखों के नीचे जो काले घेरे हो जाते हैं उन्हें भी आप इससे कम कर सकते हैं साथे साथ यह इसकिन लाइटनिंग यह जिन के रूप में भी काम करता है आलू में एंटी ऑक्सिडेंट के लावा बिटामिन A, B, C भी पाया जाता है कच्चे आलू लगाने के कौन-कौन से फाइदे हैं यह जान लीजिए चहरे को गलोइंग बनाना, जुरियों को कम करना, मुहासों को दूर करना, दाग धबों को दूर करना, डार्क सल्कल्स को कम करना, चहरे पर निखाल लाना, तुचा को मौश्राइज करना, तुचा की कई समस्याओं को दूर करना तो यहां पर जो आलू था इसके मैंने दो पीस कर लिए है पील ओफ करके मैंने पहले से रखा हुआ था क्योंकि मुझे आपके साथ वीडियो शेयर करना था तो इस तरीके से आप एक चोटा सा आलू लेजिए उसको पिलोफ कीजिए बीच से कट कीजिए और नाइव से उसे हलका सा बीच में प्रेस कर दीजिए उसके बाद मैं ले रही हूँ यहां पर यह टर्मेरिक पाउडर और टर्मेरिक पाउडर मैंने एक चुटकी लिया है और दोनों ही पीस पर मैंने थोड़ा सा लगा दिया है इसके बाद मैं यहां पर नाइव से इसे फिर से जिसे बोलते हैं और गोधना इस तरीके से कर दीजिए जिससे की turmeric powder जो है थोड़ा सा जो आलू में रस होता है उसके साथ अच्छी तरीके से mix हो जाएगा इसके बाद मैं ले रही हूँ एक pinch sugar powder sugar powder से क्या होगा कि यहां पर हम sugar powder मैंने use किया है और आपके पास अगर sugar powder नहीं है तो आप थोड़ा सा चेनी भी ले सकते हैं इसके बाद हम दोनों पीस को इस तरेगे से लेकर अपने skin पर rub करना start करेंगी आलू में vitamin C, magnesium, folate और antioxidant जैसे तत्तो होते हैं तो तचा के लिए फाइदे मन माने जाते हैं आलू के रस में vitamin B6 भी होता है जो anti-aging के लिए प्रभावी होता है आलू के रस को चेहरे पर लगाने से कितने फाइदे होते हैं ये तो आप सब ने जान ही लिया है और suddenly आपके साथ जब वीडियो शूट कर रही थी तब ही मेरे घर पर एक लोग आ गए हैं तो मैं उनसे बात करती जा रही थी और ये वीडियो मैंने दिन में शूट किया है तो इस टाइम पर बहुत चैल पहल रहती है तो इस वज़े से मैं यहां पर audio कर रही हूँ कि आप सबको वीडियो थोड़ा अच्छा लगे और इस तरीके से आपको आलू कर लेके अपने face पर हलका हलका rub करना है और आप इसे अगर possible हो तो morning में कीजिए जब आप कहीं से ठक कर आते हैं तो आप इसे तुरंट अपने skin पर apply मत कीजिए और इसे apply करने से पहले अपने skin को अच्छे से clean कर लेजिए तो मेरे face पर कोई make-up नहीं था ये तो आपने देखी लिया होगा और इसके बाद हम यहाँ पर अपनी पूरे face पर हलका हलका बहुत ही slow motion में इसको rub करेंगे soft hand से skin को बिल्कुल भी harm नहीं करना है और पूरी skin पर अच्छे से apply कर लेजिए forehead पर eyes के आसपा जहाँ आपको dark circles रहते हैं dark spots रहते हैं आपको pigmentation की problem है आपको skin पर जहां भी आपको कुछ भी आपको ऐसा लग रहा है कि skin problem आपको हो रही है तो इस आलू को use करके आप पा सकते हैं बहतर skin कर सकते हैं अपनी I hope आपको ये remedy पसंद आई होगी friends हम कोई भी cosmetic यूज़ करते हैं खुछ भी यूज़ करते हैं तो उसका इतना अच्छा result आपको नहीं मिलेगा हो सकता है इंस्टेंटल मिल जाए मगर वो कुछ time के लिए होता है जैसे हम make up किया make up निकाल दिया बट हमें अपनी skin को naturally खुब आप इसे regular base पर use कर सकते हैं इसका कोई भी side effect नहीं है आप इसे morning routine में शामिल कर लेजिए और बन भीक में ही आपको इसका result दिखना start हो जाएगा जो हमारे natural product होते हैं जो home remedies होती हैं उनका instant result नहीं दिखता है कुछ remedies का कुछ problems के लिए जब हम use करते हैं तो आपको उसका one time मे दिख जाएगा मगर जो इस type की जो remedy होती हैं उनसे आपकी pigmentation dark circle की जो problem होती है वो slowly slowly कम होना start होती है आरे लिए आप सब इस video को enjoy कर रहे होंगी और please आप सबसे request करूंगी अपना प्यार and support मुझे जरूर देजिए आपका जो प्यार and support होता है आप जो videos को like देते हैं comment करते ह या फिर आपको किस तरीके को और videos चाहिए वो भी मुझे comment करके जरूर बताएं मुझे और भी अच्छे-चे videos लाने के लिए motivation देता है काफी दिन से मैं continue नहीं थी channel पर बटब से जो videos आएंगे वो regular होंगी तो आप लोग मुझे comment करें कि आपको किस तरीके को videos चाहिए और आप इसे 2 मिनट के लिए रहने दीजिए face पर और इसके बाद हम यहाँ पर अपने face को wash कर लेंगे तो मैंने बस थोड़ी देर के लिए अपने skin को इस तरीके से इसको apply करने के बाद छोड़ दिया था और अब हम यहाँ पर अपना face wash कर लेंगे तो मेरा face यहाँ पर बस मैं नौर्मल पानी से wash किया है कोई face wash वगरा हमें apply नहीं करना है और काफी अच्छे से अपनी skin को मैंने clean कर लिया है थोड़ा सा turmeric powder use किया था इसकी विज़े से मुझे लग रहा रहता कि मैं थोड़ा सा water water apply कर लूँ तो मेरा face जो है बहुत अच्छे से यहाँ पर clean हो चुका है और यहाँ पर मेरी super soft skin आप देख सकते हो clear glowing skin आप देख सकते हो कोई dark spot नहीं कोई dark spot नहीं कैसे लगा आपको वीडियो मेरे साथ जरूर शेयर करने है अच्छा लगा हो वीडियो को like, comment, share and चैनल को subscribe नहीं किया है तो जरूर करें मिलूँगी मैं आपसे next वीडियो के साथ त तगल एकई किया है ।याँ जली और पर दोज़ने हैं क Anda क